हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे कि शुगर का क्या इलाज है, क्या रिवर्सिबल है, डायबिटीज़ का क्या सॉल्यूशन है और डायबिटीज़ में कुछ मिथ हैं लोगों के, कुछ कन्फ्यूज़न है और लोग डायबिटीज़ को चीनी से या फिर खान पान से जोड़ कर देखते हैं। सो डायबिटीज़ एक insulin रेजिस्टेंट डिसीज़ है और डायबिटीज़ का कारण जितना आपके खान पान से है उससे कहीं ज़्यादा आपके मानसिक तनाव से है, स्ट्रेस से है। यानी मैक्सिमम केसेस में ये देखा गया है रिसर्च में कि डायबिटीज़ यानी शुगर लेवल आपका स्ट्रेस से इमीडिएटली ट्रिगर करता है और स्ट्रेस के बढ़ जाने से आपका sugar level, blood pressure, pulse rate ये इमीडिएटली प्रभावित होते हैं। तो सबसे पहले आपको ये समझने की आवश्यकता है कि खान पान आपके शुगर लेवल को कॉम्प्लिकेटेड या बहुत ज़्यादा बढ़ा सकता है, बट शुगर के खाने से या कोई स्पेसिफिक फूड के लेने से आपको डायबिटीज़ नहीं होता। डायबिटीज़ होने के पीछे कुछ और अंडरलाइन रीज़न है, जैसे कि बहुत ज़्यादा लगातार स्ट्रेस में बने रहना, किसी कारणवश इन्फेक्शन के कारण, स्टीरॉइड के बहुत ज़्यादा यूज़ के कारण या कोई भी दवाई आप लंबे समय तक खाते हैं उसके कारण भी आपका डायबिटीज़ यानी शुगर लेवल बढ़ सकता है। फैटी लिवर एक रीज़न है, ओबेसिटी एक रीज़न है, स्ट्रेस एक रीज़न है, व्यायाम का ना करना एक रीज़न है और जो हमारी सेडेटरी लाइफ स्टाइल है, यानी हम मशीन के युग में हैं, बहुत ज़्यादा हम दिमागी रूप से स्ट्रेस के अंदर हैं और शारीरिक रूप से हम व्यायाम नहीं करते हैं। खाने के लेवल पर, फूड के लेवल पे बहुत ज़्यादा चावल, चीनी, मैदा, जंक फूड, प्रिजर्वेटिव का फूड का इस्तेमाल, आ, बहुत ज़्यादा हार्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक का लेना, एक्सरसाइज नहीं करना, पूरी नींद नहीं लेना, लगातार स्ट्रेस में बने रहना, ये सब कारण है जो हमारे शुगर लेवल को बद से बदतर करते हैं। तो अब जानना ये है कि क्या किसी को यदि डायबिटीज़ हो गई है तो क्या रिवर्स हो सकती है? आंसर इज़ कम्प्लीटली यस। यदि किसी को डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ में जो दवाइयाँ वो लोग ले रहे हैं उनको कम किया जा सकता है, उनको बंद किया जा सकता है और डायबिटीज़ को रिवर्स भी किया जा सकता है। लेकिन आवश्यकता इस बात की है कि आप सही खान पान का चुनाव करें, पूरी नींद लें, आप व्यायाम करें, प्लस जो दवाइयाँ आपकी हैं उन दवाइयों को फॉलोअप के बाद रिड्यूस करें और आप फूड को एज ए मेडिसिन ही इस्तेमाल करें। यानी हमारे पास नेचुरली फूड के अंदर भी बहुत सारे ऐसे फूड हैं जो आपके शुगर लेवल को नॉर्मली कम कर सकते हैं या नॉर्मल रेंज में ला सकते हैं, तो उसको भी हमें समझना होगा। सबसे पहली बात यह है कि बहुत ज़्यादा मल्टीपल फूड एक साथ ना लें, मतलब बहुत चार पांच तरह का खाना आप एक साथ ना खाएं। एक समय पे एक तरह के खाने का चुनाव करें। अपने खाने से बहुत ज़्यादा जो प्रिजर्वेटिव है, फैट है, जो जंक फूड है, जो रिफाइंड है, चावल, चीनी, मैदा यानी वाइट फूड आप इमीडिएटली बंद कर दें। जो पॉलिश्ड है, जो रिफाइंड है, जो डेवलप किया गया है, उसके अंदर फाइबर नहीं है, वो इजीली डाइजेस्टेबल नहीं है, वो आपको काफ़ी नुकसान देता है। अब बात ये आती है कि डायबिटीज़ वाले पेशेंट, यदि आपको डायबिटीज़ है तो कौन सी ऐसी स्टेज है जिसमें कि दवाई खाई जाए, कौन सी ऐसी स्टेज है जिसमें दवाई ना खाई जाए। यदि आपका शुगर लेवल खाली पेट 70 से 140 के बीच है और खाना खाने के बाद आपका शुगर लेवल 140 से 200 के बीच में यदि आता है, तो आप कोई भी डायबिटीज़ से संबंधित दवाई शुरू ना करें। आप एक डाइटिशियन से मिलें या एक फिजिशियन से मिलें, आप अपना सबसे पहले एक डाइट चार्ट बनाएं और उस डाइट को फॉलो करें, एक्सरसाइज करें, स्ट्रेस को मैनेज करें, नींद ठीक करें और एक महीने के बाद आप देखेंगे कि आपका शुगर लेवल बिल्कुल नॉर्मल हो गया है। एक महीने से तीन महीने का टाइम अपने आप को दें, उस टाइम में आप देखेंगे कि आपका शुगर लेवल नॉर्मल हो गया है। प्लस अब खाने में कौन सी चीज़ें हैं जो आपको शामिल करनी है। मॉर्निंग में आप ब्रेकफास्ट में या तो ओट्स खाइए या बेसन का चीला खाइए या दाल का, मूंग की दाल का चीला खाइए या फिर आप मल्टीग्रेन दलिया खाइए। तो ये आपका ब्रेकफास्ट होगा। इसके साथ आप मिल्क या फिर कर्ड ऐड कर सकते हैं अपने ब्रेकफास्ट में। आफ्टरनून में आप दाल चपाती खा सकते हैं, कर्ड खा सकते हैं, लेकिन मेक श्योर करें कि यदि आप दाल खाते हैं तो 12 घंटे आपका जो दाल है वो पानी में आपको डाल के रखना है। इवनिंग में आप आ, हरी सब्जियां खाइए, चपाती खाइए और फाइव ओ क्लॉक आप चाय कॉफ़ी पी सकते हैं। उससे पहले आप एक एप्पल खाइए या फिर एक चपाती भी खा सकते हैं मल्टीग्रेन दलिया वाली। आप अपने आटे को बीस परसेंट चना उसमें मिलाइए, दस परसेंट मटर मिलाइए और सत्तर परसेंट आप गेहूं रखिए। तो ये एक आटे का कॉम्बिनेशन रखिए और तीन से चार लीटर पानी पीजिए, हरी सब्जियां खाइए जिसमें चकुंदर, गाजर, टमाटर शामिल करिए, तीस से चालीस मिनट वॉक करिए और जितना आप नेचुरल लाइफ स्टाइल ऑप्ट करेंगे, जितना आप नेचर के साथ जिएंगे, उतना आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये एक डाइटरी प्लान है, ये एक एक्सरसाइज प्लान है उन लोगों के लिए कि जिनको या तो डायबिटीज़ स्टार्ट हो रहा है या फिर डायबिटीज़ हो गई है, तो आपकी दवाई के साथ ये शेड्यूल, ये डाइट आपको डायबिटीज़ को मैनेज करने में, कंट्रोल करने में काफ़ी हद तक मदद करेगी। लेकिन मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि डायबिटीज़ में यदि आप ये सोचते हैं कि एक टैबलेट से आपकी शुगर लेवल बिल्कुल ठीक है और होल लाइफ उससे आपको फ़ायदा होगा, तो आप बिल्कुल गलत हैं। कोई भी दवाई आपके शुगर लेवल को, जब आपका insulin यदि नहीं कन्वर्ट कर पा रहा है तो आपके शुगर लेवल को टैबलेट मैनेज करती है, यानी उसको एक्स्ट्रा जो आपका फैट है, कैलोरी है, शुगर है, उसको बर्न करती है। टैबलेट रेगुलरली खाना कोई ट्रीटमेंट तो नहीं है, लेकिन यस आपके मैनेजमेंट में वो काफ़ी हद तक मदद करता है। लेकिन डायबिटीज़ का जो ट्रीटमेंट है उसमें कुछ फैक्टर हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान देना होगा। आपकी प्रॉपर स्लीप, आपका स्ट्रेस का मैनेजमेंट, प्लस आपका रेगुलरली exercise, फोर्थ नंबर पे आपकी मेडिसिन है, and the fifth is your right food. तो पांच फैक्टर हैं जिनको आपको ध्यान देना होगा। सबसे पहले आपकी sleep, stress management, exercise, diet and medicine. So medicine play a 25% role to manage the diabetes and to manage the sugar level. तो 25% को ही आप 100% ना माने, आपका दवाइयों से केवल 25% रोल है। यदि आप ये और जो चार दूसरे फैक्टर हैं इनको नहीं कंट्रोल करेंगे, इनको नहीं ठीक रखेंगे, तो आपकी डायबिटीज़ की दवाई भी बढ़ेगी, आपको फैटी लीवर होगा, कुछ दिन बाद ओबीज होंगे, फिर आपको दिल की बीमारियां, फिर किडनी की प्रॉब्लम, फिर दूसरे लेवल पे मल्टीपल प्रॉब्लम्स आएंगे। तो डायबिटीज़ इटसेल्फ है प्रॉब्लम की जो दूसरी प्रॉब्लम्स को भी बढ़ाती है और आपको डे बाय डे कमज़ोर करती है। ये एक ऑटो इम्यून डिसीज़ है, ये एक हार्मोनल डिसीज़ है, ये एक insulin रेजिस्टेंट डिसीज़ है जो कि exercise, फूड और स्ट्रेस और स्लीप से डायरेक्टली प्रभावित होता है। तो मेक श्योर करें कि ये चार फैक्टर भी आपको मैनेज रखने हैं एलेंग आपके जो मेडिसिन का मैनेजमेंट है उसके साथ साथ। Thank you very much and take care yourself.